जय श्री राम भक्तजनों। प्यारे भक्तों, भगवान का संदेश। भगवान कहते हैं कि अभी समय है, संभल जाओ, वरना पछताना पड़ेगा। क्या इशारा दिया जा रहा है? बड़े ध्यान से समझें और समझ करके अपने जीवन में उतारें और अपना कल्याण करें। संतों ने लिख भी दिया है और समझा भी दिया है। क्या समझाया है? संतों ने क्या बतलाया है? संत आते हैं और समझाते हैं, बताते हैं और चले जाते हैं, लेकिन हम समझते ही नहीं हैं और समझ भी लेते हैं तो करते नहीं हैं। यही हमारे दुखों का कारण है, क्योंकि संत जितने भी आए सबने समझाया और हमने सुना भी, लेकिन जीवन में उतारा नहीं। बस यही हमारी सबसे बड़ी भूल है। तो ये संदेश दिया जा रहा है कि आप अगर आप नहीं समझेंगे तो आपको पछताना ही पड़ेगा और पछताते रहते ही हैं। तो भक्तों, हमें क्या करना चाहिए? हमें सब कुछ काम करते करते उस परमपिता परमेश्वर का चिंतन मनन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि अगर हम उससे जुड़े रहेंगे तो हमें कोई परेशानी होगी, कोई दुख होगा, कोई बेचैनी होगी, तो उसे अगर हम याद करेंगे तो निसंदेह वो परेशानी दूर होगी। क्योंकि हर समय हमारे साथ वो रहता है और हम उसका ध्यान करते नहीं, और वो हमारा हर समय ध्यान करता है, लेकिन हम उसके बताए हुए रास्ते पर चलते ही नहीं हैं। हम उसके अगर बताए हुए रास्ते पर चलें तो हमें परेशानी का मुंह देखना ही ना पड़े, क्योंकि संत हमारे गुरु नानक जी हैं, वो गुरु भी हैं, इसलिए उनका नाम गुरु रख दिया, गुरु नानक देव जी। उन्होंने सिर्फ यही इशारा किया है सभी के लिए, उठत बैठत सोवत जागत नाम, नानक सद भये तिनके सब काम। यानी कि चार समय, सुबह उठे उस समय, और जितने बार आप दिन में बैठते हो और उठते हो और सोते समय, केवल चार समय निरंतरता से विश्वास के साथ अगर नाम जप करें, श्वासों को देखें, तो निसंदेह आपका कोई कार्य बिगड़ नहीं सकता है। हर कार्य आपका सफल होगा। लेकिन हम सुनते हैं लेकिन हम करते नहीं हैं, इसलिए हम हमेशा परेशान रहते हैं और जब संतों की बात नहीं मानते हैं तो हमें पछताना पड़ता है, क्योंकि राम नाम लिया नहीं, किया न हर से हेत, और अब पछतावा क्यों करे जब चिड़िया चुग गई खेत। जब हमारा प्राणांत हो जाता है, तब हमें ऐसा लगता है कि हमें क्या करना चाहिए था, क्या नहीं करना चाहिए था। आए थे हरि भजन को, ओटने लगे कपास। हम केवल और केवल भगवान के भजन के लिए इस दुनिया में आए हैं और बाकी हम काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, अहंकार में लिपटे हुए हैं। जान कर भी इनको छोड़ते नहीं है। बार बार हमें संकेत दिया जा रहा है, भगवान स्वयं संकेत दे रहे हैं कि तू क्या कर रहा है, क्या करने के लिए मैंने भेजा है, लेकिन हम समझते नहीं। यही हमारी अज्ञानता है। अगर हम समझ जाएंगे तो ठीक है, नहीं तो पछताना ही पड़ेगा। प्यारे भक्तों, अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय सिया राम।